Top most earning speciality medical field में और सर्जिकल फील्ड में क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। मैं पर्सनली ऐसे इस बात को प्रमोट तो नहीं करता हूँ कि आपका जो सिलेक्शन है स्पेशलिटी का या सब स्पेशलिटी का, वो पैसे के ऊपर ही होना चाहिए। लेकिन अगर आपको ये बेसिक आइडिया है कि आजकल डिमांड में सबसे ज़्यादा कौन सा है, किसका रैंक में आगे जा रहा है सुपर स्पेशलिटी का या सब स्पेशलिटी का, या तो मॉनेटरी हिसाब से, पैसे के हिसाब से किस में इनकम जो अपॉर्चुनिटी है ज़्यादा है, तो डेफिनेटली करियर चूज़ करने में आपको बहुत हेल्प करेगा। तो इस वीडियो को मैंने छः पॉइंट में डिवाइड किया है। पॉइंट नंबर वन कि कोई भी सिंगल मोस्ट स्पेशलिटी ऐसा नहीं है कहीं पे भी बोला गया है कि वो सबसे ज़्यादा अर्न करता है India में तो एटलीस्ट, ठीक है, ऐसा कोई स्टडी नहीं हुआ है अभी तक। पॉइंट नंबर टू, मेरा जो ये इन्फॉर्मेशन है ये बहुत ही प्रैक्टिकल अप्रोच है, क्योंकि मेरा डिस्कशंस होते बहुत रेसिडेंट्स के साथ, बातचीत होते हैं और मैंने रिसर्च भी किया है इसके ऊपर, थोड़ा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन क्या है, तो उसके हिसाब से आप भी कोरिलेट करके देख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि वो मैं ठीक बोल रहा हूँ तो डेफिनेटली आप वो लोगों को बोलिए, आपको एक बेसिस मिल जाएगा आपका करियर चूज़ करने में, या तो जो भी आपका नेक्स्ट स्टेप है वो लेने में। Point number three, it is always a surgeon who is earning more than a physician on an average. And point number four कि which surgical branch, अगर मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि surgeon ज़्यादा कमाते हैं फिजिशियन से, तो आप मुझे ये तो बोलिए कि कौन सा सर्जिकल ब्रांच ज़्यादा डिमांड में चल रहा है। तो इसको मैं पांच ऑप्शंस में डिवाइड करने वाला हूँ। ऑप्शन नंबर वन, ऐसा एक ब्रांच जहाँ पे सर्जरी कम ड्यूरेशन का होता है, मान लीजिए कि दो घंटा, तीन घंटा, थ्री एंड हाफ आवर्स में मोस्ट ऑफ द सर्जरीज हो जाते हैं, जहाँ पे risk comparatively on an average कम है और पेशेंट लोड मानिए बहुत ज़्यादा है, और ये ओनली तीन साल का कोर्स है। सब स्पेशलिटी फेलोशिप ऑप्शंस भी है, वो है ऑर्थोपेडिक्स। ऑप्शन नंबर टू, ऐसा एक सिलेक्टिव सुपर स्पेशलिटी जो जो पेशेंट डील करते हैं लेस ड्यूरेशन ऑफ सर्जरी, कम ड्यूरेशन वाला सर्जरी होते हैं और बहुत ही कॉमन डिजीज़ से बहुत ही बल्क में सर्जरी होते हैं, वो है यूरोलॉजी, जहाँ पे ओपीडी भी बहुत ज़्यादा है। ऑप्शन नंबर थ्री, ऐसा एक सुपर स्पेशलिटी जहाँ पे सर्जरी का ड्यूरेशन ऑन मतलब एवरेज होते हैं, या तो ये एक घंटा से लेके चार घंटा तक हो सकते हैं। कॉमन डिजीज़ में बल्क में ट्रीटमेंट होता है, बहुत सारे पेशेंट लोड हैं और रिक्वायर्स फाइन वर्क, उसमें फाइन वर्क भी होते हैं, वो है स्पाइन सर्जरी। अभी ऑप्शन नंबर फोर, ऐसा एक सुपर स्पेशलिटी जहाँ पे अगेन एवरेज ड्यूरेशन वाला सर्जरी होता है, लंबा सर्जरीज यूजुअली नहीं होते हैं, और पेशेंट के अंदर एक फियर होता है, एक डर होता है डिजीज़ का कि मुझे ये बीमारी है, वो है ऑन्को सर्जरी, ट्यूमर सर्जरी या कैंसर सर्जरी। अभी ऑप्शन नंबर फाइव, ऐसा एक सिलेक्टिव, मेरा फेवरेट है, ऐसा एक सिलेक्टिव सुपर स्पेशलिटी जहाँ पे ड्यूरेशन जो है एवरेज ड्यूरेशन से लेकर लॉन्ग ड्यूरेशन, थोड़ा लंबा ड्यूरेशन वाला सर्जरी उसमें होते हैं, इमरजेंसीज भी हैं, चैलेंजिंग सर्जरीज रहते हैं, फाइन वर्क ज़्यादा रहते हैं और डॉक्टर्स बहुत कम है, इम्पोर्टेंटली डॉक्टर्स बहुत कम है, वो है Neurosurgery जो मैं कर रहा हूँ। अभी surgeons हो गए, surgeons के बाद अगर मैं किसी का बात करूँ वो है रेडियोलॉजिस्ट। रेडियोलॉजी, अगर कोई रेडियोलॉजी करता है तो उनका इनिशियल इनकम जो है कंपेयर टू surgeon या तो फिजिशियन देखा गया है ज़्यादा ही होते हैं। अगर कोई इंटरवेंशन रेडियोलॉजी करते हैं, इंटरवेंशंस करते हैं उसमें, तो उसमें क्या होता है कि ड्यूरेशन ऑफ द इंटरवेंशन जो होते हैं ना बहुत ही यूजुअली कम होते हैं, ऑन एवरेज कम होते हैं, मे बी पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट, तीस मिनट से लेके कभी-कभी एक या डेढ़ घंटे का हो सकते हैं, लेकिन बहुत बल्क में, बहुत नंबर में करते हैं। तो एक महीने में बहुत सारा केसेस वो लोग करते हैं इंटरवेंशंस में, बहुत सारे डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट जो है उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, सर से लेके स्टार्ट करके जो एकदम पैर तक बहुत सारे सिस्टम में वो लोग इन्वॉल्व होते हैं। तो इसमें पैसा भी ऑटोमेटिकली ज़्यादा है और डॉक्टर्स जो है ना इसमें ज़्यादा नहीं है, तो इसमें बहुत ही डिमांड है। ऐसे भी मैं डॉक्टर्स को जानता हूँ जो इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट हैं और मंथली इनकम में भी अराउंड ट्वेंटी लैक्स और ट्वेंटी फाइव लैक्स, ठीक है। अभी आते हैं, सर्जरी हो गया, रेडियोलॉजी हो गया, अभी आते हैं मेडिकल ब्रांच। मेडिकल ब्रांच को अगेन मैं चार ऑप्शन में डिवाइड करने वाला हूँ। ऑप्शन नंबर वन, ऐसा एक सुपर स्पेशलिटी जहाँ पे इंटरवेंशन बहुत है, इमरजेंसीज है, इंटरवेंशंस हैं, वो कौन सा है? कार्डियोलॉजी। अभी ऑप्शन नंबर टू, ऐसा एक सुपर स्पेशलिटी जहाँ पे अगेन इंटरवेंशंस हैं और पेशेंट का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, वो है gastroenterology followed by nephrology. Option number three, ऐसा एक ब्रांच है जो मैं सुपर स्पेशलिटी नहीं बोलूँगा, जो स्पेशलिटी है जो आप MBBS के बाद ही पीजी में ज्वाइन करते हो, जो तीन साल का कोर्स होते हैं, उसमें पेशेंट वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, पेशेंट में एक अलग किस्म का डर होते हैं कि मुझे इस चीज़ का बीमारी हो गया है, तो वो डॉक्टर के पास जाते हैं और दवाई लेते हैं, और हर कोई डॉक्टर इसका ट्रीटमेंट नहीं करते, उसका ट्रीटमेंट आना चाहिए, उसका रीच अच्छा है और जो प्रोसीजर्स वो लोग करते हैं वो छोटा-छोटा प्रोसीजर्स होते हैं और रिपीटेडली करते जाते हैं, वो है डर्माटोलॉजी, बहुत ही डिमांड में चल रहा है।
ऑप्शन नंबर फोर, अभी जो ब्रांच है, जो ऑप्शन है वो है ऐसा एक स्पेशलिटी का जो अगेन MBBS के बाद ही होता है। बहुत एक्सीलेंट पेशेंट लोड है, स्किल्ड छोटा शॉर्ट प्रोसीजर्स भी उसमें होते हैं, उसमें फेलोशिप का ऑप्शंस भी हैं, लेकिन एक ही प्रॉब्लम है कि सेचुरेशन, बहुत सारे डॉक्टर्स भी अवेलेबल होते हैं। वो है ऑप्थेल्मोलॉजी। वो डिपेंड करता है वो डॉक्टर के ऊपर, वो कैसे आपको स्किल को डेवलप करे, या तो अपने आप को प्रमोट करे, या तो लोगों तक पहुंचाए, कैसे थोड़ा इनोवेशन के साथ उसको अप्रोच करे। तो ऑप्शंस और उसमें अपॉर्चुनिटी बहुत ही ज़्यादा है। उम्मीद करता हूँ मेरा इस वीडियो से आपको कुछ तो वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिला होगा जो आपको करियर चूज़ करने में हेल्प करेगा। अगर ऐसा है, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। अच्छे रहिए, खुश रहिए, सेफ रहिए और हेल्दी रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय।